excel में अगर इन Formulas में आपको कोई भी डाउट है या एक्सपर्ट्स की तरह आप ये Formula लगाना सीखना चाहते हो तो ये वीडियो दोस्तों आपके लिए बहुत काम का है। बिल्कुल बारीकी से बेस्ट एग्जांपल्स के साथ एक एक Formula मैंने यहाँ पे explain कर दिया है और ये excel में सबसे ज़्यादा काम आने वाले फॉर्मूले हैं जो हर एक excel user को अच्छे से लगाने आने चाहिए। फटाफट वीडियो शुरू करते हैं, टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। बस वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल पे ऑल दबा लो। मैं हूं दीपक, आपका दोस्त। Let's begin this topic. सबसे पहले आप देखिए Vlookup Formula, उसके बाद ये सारे Formula सीरीज से स्टेप बाय स्टेप मैं आपको समझाऊंगा बिल्कुल डिटेल में, बारीकी से। तो देखिए Vlookup Formula कैसे काम करता है। मेरे पास ये डेटा है, product ID, product name, HSN code, seller name, quantity sold. Vlookup से आप डेटा में रिकॉर्ड सर्च करके अलग निकाल सकते हो। जैसे यहाँ पे देखिए मुझे क्या करना है, यहाँ पे जो भी प्रोडक्ट आईडी मैं लिखूं, मान लीजिए मैंने यहाँ पे लिखा 104, तो 104 की जो क्वांटिटी सोल्ड है वो मेरे को निकालनी है। तो कैसे निकालेंगे? अगर मैं आपसे पूछूं कि 104 आईडी की यहाँ पे क्वांटिटी सोल्ड बताइए, तो आप कैसे चेक करोगे? पहले आप यहाँ पे चेक करोगे 104 आईडी कहाँ पे है, ये रही। उसके बाद सामने जाओगे क्वांटिटी सोल्ड वाले कॉलम में, फिर उसकी वैल्यू को बताओगे। ऐसी तो बताओगे, ऐसी ही काम करता है Vlookup Formula. तो यहाँ पे हम लगाते हैं Vlookup Formula equal VLOOKUP bracket open. इसमें सबसे पहले देनी होती है लुकअप वैल्यू, क्या आपको ढूंढना है, तो हमें ढूंढना है प्रोडक्ट आईडी ये वाली, तो सेल मैंने कर दिया है सिलेक्ट। कॉमा लगाने के बाद यहां पे टेबल एरे में आपको अपनी पूरी टेबल सेलेक्ट कर देनी है। कॉमा लगाने के बाद ये कह रहा है कॉलम इंडेक्स नंबर, आपको इस टेबल में से कौन से कॉलम में से वैल्यू यहां पे लानी है। हमें क्या निकालना है, क्वांटिटी सोल्ड, और क्वांटिटी सोल्ड वाला जो कॉलम है वो कौन सा है, one two three four five, fifth column है। तो यहां पे 5 टाइप कर देंगे, कॉमा लगा के एग्जैक्ट मैच के लिए 0 टाइप कर देंगे, ब्रैकेट बंद करके एंटर प्रेस करेंगे तो देखिए 104 प्रोडक्ट आईडी की जो क्वांटिटी सोल्ड है वो 40 है। 104 प्रोडक्ट आईडी से चेक किया कहां पे है, ये रही। इसके बाद गया फिफ्थ कॉलम में आगे और 40 उठा के आपको दे दिया। आप यहां पे अगर आईडी चेंज करोगे, मान लीजिए मैंने यहां पे लिखा 102, एंटर प्रेस किया तो 102 की क्वांटिटी सोल्ड इसने निकाल के दे दी। 102 कहां पे है, ये रहा। इसके सामने पांचवें कॉलम में गया, 20 वैल्यू उठा के आपको दे दी। इस तरह से रिकॉर्ड सर्च करने के लिए हम यूज करते हैं Vlookup Formula. ये तो अभी एक छोटा सा ट्रेलर था, आगे आप देखिए। अब मान लीजिए यहां पे मुझे क्या करना है, एचएसएन कोड से क्वांटिटी सोल्ड निकालनी है। एचएसएन कोड हमारा यहां पे है, है ना, तो हम यहां पे लगाते हैं Vlookup Formula फिर से इक्वल V lookup bracket open, lookup value कहां पे होगी हमारी, यहां पे होगी। यहां पे जो एचएसएन कोड लिखा होगा वही तो होगी। कॉमा लगाने के बाद उसके बाद क्या है, टेबल एरे। अब यहां पे एक चीज आपको ध्यान देनी होगी दोस्तों, हमारी लुकअप वैल्यू एचएसएन कोड, तो अब यहां पे जो vlookup में टेबल आप दोगे ना, टेबल आप सिलेक्ट करोगे, उसमें एचएसएन कोड वाला जो कॉलम है वो फर्स्ट कॉलम होना चाहिए। अब अगर इस तरह से आप टेबल सेलेक्ट करोगे तो vlookup काम नहीं करेगा। Vlookup की ये कंडीशन है कि जो आपकी लुकअप वैल्यू है वो आपकी जो टेबल आपने सेलेक्ट की है उस टेबल में पहले कॉलम में होनी जरूरी है। अब यहां पहले कॉलम में तो प्रोडक्ट आईडी है, है ना, तो इस केस में vlookup काम नहीं करेगा। तो यहां पे एचएसएन कोड हम एंटर करेंगे, उस केस में हमें क्या करना होगा, या तो एचएसएन कोड वाला कॉलम आप कट पेस्ट करके टेबल के शुरू में रख लो, या फिर आप यहां से टेबल को सिलेक्ट करो, यहां से टेबल को सिलेक्ट करो। अभी हमें निकालना क्या है यहाँ पे, क्वांटिटी सोल्ड, क्वांटिटी सोल्ड। तो हमने vlookup में इतनी टेबल दे दी तो हमारा काम हो जाएगा। बट अगर हमें प्रोडक्ट नेम निकालना होता, जहां पे हमारी लुकअप वैल्यूज हैं उसके लेफ्ट से डेटा निकालना होता, तो उस केस में vlookup काम करता ही नहीं है। ठीक है, xlookup सारा काम करेगा। एक्स, xlookup आप देखना मजा आ जाएगा आपको, सारे काम, इंडेक्स मैच हो, vlookup, lookup, hlookup, सारे फॉर्मूलेज का काम जो है अकेला xlookup कर देगा। अभी मैं समझा रहा हूं तभी आपको सीरीज में, पहले आप vlookup समझो। तो हमें यहां पे एचएसएन कोड देना है और एचएसएन कोड फिलहाल अभी पहला कॉलम बन गया है, क्वांटिटी सोल्ड हमें निकालना है। अब यहां पे कॉमा लगा देंगे, कॉमा लगाने के बाद कॉलम इंडेक्स नंबर हमें देना है, कौन से कॉलम से वैल्यू उठानी है आपको। अब यहां पे कॉलम नंबर जो हम काउंट करेंगे ना, वो हम इस टेबल में से काउंट करेंगे जो हमने सेलेक्ट की है। तो पहला कॉलम तो ये है, सेकंड कॉलम ये है, थर्ड कॉलम ये है। तो यहाँ पे क्वांटिटी हमें निकालनी है, तो यहाँ पे थ्री टाइप कर देंगे, कॉमा लगा के एग्जैक्ट मैच के लिए जीरो ब्रैकेट बंद करके एंटर प्रेस कर देंगे। तो यहाँ पे अभी एरर आ गया क्योंकि हमने कोई यहाँ पे एचएसएन कोड दे नहीं रखा है। तो यहाँ से कोई भी कोड कॉपी करो, यहाँ पे पेस्ट कर दो। ये देखिए A P zero one zero five जो कोड है उसकी क्वांटिटी थर्टी फोर ये बता रहा है। तो इसने, अ, कोड सर्च किया, ये रहा, और सामने क्या तीसरे कॉलम से वैल्यू उठा के आपको दे दी। समझ आया? ऐसे जो है vlookup काम करता है। अगर आप एचएसएन कोड के जरिए प्रोडक्ट नेम निकालना चाहो या प्रोडक्ट आईडी निकालना चाहो तो उस केस में vlookup काम नहीं करेगा। Vlookup की ये कंडीशन है, मैं फिर से बता देता हूं कि जो आपकी लुकअप वैल्यू है वो आपकी जो टेबल है जो आप वो vlookup में दोगे उसमें पहले कॉलम में होनी चाहिए। अगर आपको एचएसएन कोड से प्रोडक्ट नेम निकालना है, प्रोडक्ट आईडी निकालनी है, तो एचएसएन कोड को आप यहां से कट करके टेबल के शुरू में रखो, तभी ये vlookup काम कर पाएगा। समझ आ गया होगा इतना। अब यहाँ पे देखिए मैं क्या करता हूं, यहाँ पे जो भी प्रोडक्ट आईडी मैं लिखूं, मैंने यहाँ पे 102 आईडी लिख दी, तो उसका पूरा डाटा हमें निकालना है, यहाँ पे पूरा डाटा निकालना है सारे कॉलम्स का। तो यहाँ पे formula हम कैसे लगाएंगे, इक्वल Vlookup bracket open lookup value में ये सेल दे देंगे। इसको हम लॉक कर देंगे क्योंकि formula हम पकड़ के इधर ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे ना, तो इस सेल को हम लॉक कर देंगे। कीबोर्ड से F4 की प्रेस करके इसको लॉक कर दो। कॉमा लगाने के बाद अब कह रहा है टेबल एरे, टेबल एरे आपकी क्या होगी, हमें सर्च क्या करना है, प्रोडक्ट आईडी, और प्रोडक्ट आईडी हमारी टेबल में पहले कॉलम में है तो कोई दिक्कत नहीं है, पूरी टेबल हम कर देंगे सिलेक्ट। इसको भी लॉक कर देंगे रेंज को, ये रेंज मैंने लॉक कर दिया टेबल रेंज। कॉमा लगाने के बाद ये कह रहे कॉलम इंडेक्स नंबर, आपको निकालना क्या है, कौन से कॉलम से वैल्यू उठानी है, हमें यहाँ पे लाना है प्रोडक्ट नेम। प्रोडक्ट नेम कौन से कॉलम में है, वन टू, सेकंड कॉलम में है, तो यहाँ पे टू टाइप कर देंगे। कॉमा लगा के जीरो एग्जैक्ट मैच के लिए ब्रैकेट बंद करके एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे देखिए 102 आईडी का प्रोडक्ट नेम आ गया। 102 आईडी कहाँ पे, ये रही, इसका प्रोडक्ट नेम क्या है, सेकंड कॉलम में माइक्रोफोन, तो माइक्रोफोन आ गया है। अब इसको पकड़ के आप अगर ऐसे ड्रैग एंड ड्रॉप करोगे तो ये सभी में माइक्रोफोन आ जाएगा। आपको यहाँ पे कॉलम नंबर चेंज करना होगा, यहाँ पे आप डबल क्लिक करोगे, एचएसएन कोड कौन से कॉलम में है, वन टू थ्री, तो यहाँ पे टू की जगह पे आपको थ्री टाइप कर देना है, थ्री एंटर प्रेस कर देना है। और इसी तरह आपको यहाँ पे डबल क्लिक करना है, सेलर नेम कौन से कॉलम में है, फोर्थ कॉलम में है, फोर्थ कॉलम में, तो यहाँ पे टू की जगह आपको टाइप कर देना है फोर, एंटर प्रेस कर देना है। और यहाँ पे क्वांटिटी सोल्ड है फिफ्थ कॉलम में, तो यहाँ पे भी आपको टू की जगह पे फाइव टाइप कर देना है, एंटर प्रेस कर देना। अब ये सारा डेटा निकल गया, जो भी आईडी आप यहाँ पे पास करोगे उसका सारा डेटा ये निकाल के हमें दे देगा। आगे समझ में। चलिए अब आप कहोगे कि अगर हमारे पास 20 कॉलम है तो इस तरह से कॉलम नंबर एक एक करके हम सभी में चेंज करेंगे तो बहुत बोरिंग लगेगा, बहुत टाइम लगेगा। उसका सॉल्यूशन मैं आपको बता देता हूँ। आपको क्या करना है, ये तीनों formula अभी मैं कर देता हूँ डिलीट। दोस्तों इस वीडियो को बनाने में बहुत मेहनत लगी है, इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर अभी तक नहीं किया है। नोटिफिकेशन बेल पे ऑल जरूर दबा लेना, तभी सब्सक्राइब करने का फायदा आपको मिलेगा। यहाँ पे मैंने क्या किया, इस formula को डबल क्लिक करके एडिट करते हैं। लास्ट में से हम कॉलम नंबर पे हम वापस आ गए। यहाँ पे अब कॉलम नंबर हम डायरेक्ट नहीं देंगे, यहाँ पे एक कॉलम्स का formula लगा देंगे। कॉलम्स का formula लगाएंगे, ब्रैकेट ओपन करेंगे। यहाँ पे हमें एक एरे देना होगा, एरे हम दे देंगे, अपनी हेडिंग दे देंगे। पहली हेडिंग पे आपको क्लिक करना है, कॉलन लगाना है, उसके बाद आपको यहाँ पे सेकंड हेडिंग पे क्लिक कर देना है। ठीक है, तो ये एक रेंज बन गई एच एट से लेके आई एट। देखिए एच एट से आई एट, पहला जो सेल है एच एट, इसको हम कर देंगे लॉक। तो एच एट पे क्लिक करके एफ फोर की प्रेस करके इसको हम लॉक कर देंगे। कॉलम्स formula की ब्रैकेट हम कर देंगे बंद, कॉमा लगा के एग्जैक्ट मैच के लिए टाइप कर देंगे जीरो, ब्रैकेट बंद कर देंगे। अब यहाँ पे क्या होगा, अभी कॉलम्स formula में जो हमने रेंज दी है ना, वो यहाँ से लेके यहाँ तक दी है, तो कितने कॉलम होंगे, दो। तो इस वाले formula में कॉलम नंबर ऑटोमेटिक टू पास हो जाएगा। जब इस formula को पकड़ के हम इधर ड्रैग करेंगे तो कॉलम्स formula की रेंज है वो भी ड्रैग एंड ड्रॉप हो जाएगी। पहला जो सेल है कॉलम्स के अंदर वो तो लॉक है ये वाला, अब यहां से रेंज खिसक के कॉलम्स में यहां तक आ जाएगी। तो कितने कॉलम हो गए, तीन कॉलम हो गए। तो इस वाले vlookup में जो यहां पे लगेगा उसमें कॉलम नंबर थ्री पास हो जाएगा।
इसी तरह यहाँ पे जो कॉलम्स का formula होगा सेलर नेम वाले vlookup में वो फोर पास कर देगा, यहाँ पे फाइव पास कर देगा और vlookup उसी कॉलम नंबर से वैल्यू उठा के आपको देता रहेगा। एंटर मैंने प्रेस किया तो यहाँ पे देखिए मैं क्या करता हूँ, इसको पकड़ के ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ तो काम हो गया। आप यहाँ पे कोई भी आईडी लिखो, ये प्रॉपरली काम करता रहेगा। समझ आ गया vlookup कैसे काम करता है। Vlookup वर्टिकली आपकी लुकअप वैल्यूज को सर्च करेगा, मिल जाएगी तो जो भी कॉलम नंबर आप दोगे उसी कॉलम से वैल्यू उठा के आपको दे देगा। अब hlookup इसका उल्टा है। hlookup क्या करेगा, वर्टिकल की जगह हॉरिजेंटल आपकी लुकअप वैल्यूज को सर्च करेगा और उसके बाद आपकी लुकअप वैल्यू मिल जाएगी तो नीचे दिए हुए रो नंबर से वैल्यू उठा के आपको दे देगा। ठीक है, यहां पे देखिए, यहां पे मैं कोई भी रीजन नंबर पास करूं, इनमें से कोई भी रीजन नंबर पास करूं, यहां पे मान लीजिए मैंने दे दिया वेस्ट। इसके बाद यहां पे टोटल सेल निकालनी है हमें। अब आपसे मैं कहूं कि आप मुझे वेस्ट रीजन की टोटल सेल बताओ, तो आप क्या करोगे, पहले यहां पे चेक करोगे वेस्ट रीजन कहां पे, ये रहा। उसके बाद नीचे जाओगे कौन सी रो में, टोटल वाली रो में, फिर आपको टोटल दिखेगा और आप बताओगे, है ना। ऐसे ही काम करेगा hlookup। यहां पे लगाते हैं H lookup equal H lookup bracket open, lookup value हमारी हो जाएगी ये रीजन, कॉमा लगाने के बाद। अब यहां पे टेबल आपको पूरी देनी है अपनी, ये टेबल मैंने पूरी दे दी। कॉमा लगाने के बाद अब कह रहा है रो इंडेक्स नंबर, अगर ये रीजन यहां पे मिल जाए तो नीचे जाके कौन सी रो से वैल्यू उठा के आपको लानी है, तो हमें लानी है टोटल वाली रो से। अब टोटल वाली रो कौन सी है, आप यहां से काउंट करोगे तो ये सिक्स्थ रो है, तो यहां पे रो नंबर हम टाइप कर देंगे सिक्स, कॉमा लगा के एग्जैक्ट मैच के लिए जीरो, ब्रैकेट बंद करके एंटर प्रेस करेंगे तो देखिए वेस्ट रीजन की जो टोटल सेल है वो कितनी दिखा रहा है, ये अठारह सौ। तो इसने क्या किया, यहां पे चेक किया वेस्ट कहां पे है, मिल गया, तो इसके नीचे गया सिक्स रो में वैल्यू उठा के आपको दे दी। आप मान लीजिए यहां पे टाइप कर दियो साउथ, एंटर प्रेस करोगे तो इसने क्या किया, यहाँ पे साउथ सर्च किया और साउथ मिल गया तो इसके नीचे गया और जो वैल्यू है सिक्स्थ रो में वो उठा के आपको दे दी। अगर यहाँ पे आप कोई ऐसी लुकअप वैल्यू टाइप करते हो जो आपके डेटा में नहीं है तो एन ए एरर आएगा, जैसे कि vlookup में भी आता है। अब इस एरर को आप हटाओगे कैसे, पहले मैं ये बता देता हूं आपको। आपको डबल क्लिक करना है और यहां पे इक्वल के बाद लगाना है iferror formula, iferror formula bracket open, सारा जो formula है hlookup इसको iferror में बंद कर देना है, लास्ट में जाके कॉमा लगाना है। अगर एरर है तो आप यहाँ पे क्या दिखाना चाहते हो, अगर आप खाली सेल रखना चाहते हो तो डबल कोट्स ओपन करो, डबल कोट्स बंद कर दो, बस ब्रैकेट बंद करके एंटर प्रेस करोगे तो अगर यहाँ पे कोई ऐसी वैल्यू आप पास कर रहे हो जो आपके डेटा में नहीं है तो सेल खाली दिखेगा। अगर आप खाली की जगह नॉट फाउंड, नॉट अवेलेबल या कुछ और मैसेज दिखाना चाहते हो तो डबल कोट्स के बीच में आप लिख दीजिए, मैंने यहाँ पे लिख दिया नॉट फाउंड, ठीक है, एंटर प्रेस कर दिया तो अब यहाँ पे नॉट फाउंड लिखा आएगा। अगर यहाँ पे आप रीज़न देते हो तो उसकी वैल्यू आएगी, रीज़न के अलावा कोई ऐसी वैल्यू दोगे जो आपके डेटा में नहीं है, ठीक है, तो वो यहाँ पे क्या मैसेज दिखा देगा, नॉट फाउंड। समझ आ गया? यहाँ पे इस तरह से iferror फॉर्मूले का हम यूज़ कर देंगे। अब मुझे क्या करना है, यहाँ पे जो भी रीज़न मैं एंटर करूँ ना उसकी सारी सेल्स यहाँ पे निकालनी है। देखिए कैसे निकालेंगे, पहले निकालते हैं क्वार्टर वन की सेल। तो equal H lookup bracket open, lookup value हमारी होगी इस सेल में, कॉमा इस सेल को अभी हम लॉक कर देते हैं क्योंकि हम formula नीचे ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे ना, तो हमने इसको कर दिया लॉक। कॉमा लगाने के बाद अब कह रहा है टेबल एरे, तो टेबल हम कर देंगे सिलेक्ट, टेबल को भी लॉक कर देंगे। कॉमा लगाने के बाद अब यहाँ पे रो इंडेक्स नंबर, अभी हमें क्या निकालना है, क्वार्टर वन की सेल। क्वार्टर वन की सेल कौन सी रो में, सेकंड रो में है। तो यहाँ पे हम टाइप कर देंगे टू, कॉमा लगा के एग्जैक्ट मैच के लिए जीरो, ब्रैकेट बंद, एंटर प्रेस करेंगे। तो यहाँ पे अभी नॉर्थ रीजन की क्वार्टर वन की सेल आ गई। नॉर्थ की इसने चेक किया नॉर्थ कहाँ पे है, ये रहा। क्वार्टर वन की सेल कहाँ पे है, एट सिक्सटी, ये रही। अब इस formula को आप पकड़ के ड्रैग एंड ड्रॉप करोगे तो वही vlookup वाला काम यहाँ पे हो जाएगा। आपको यहाँ पे हर जगह रो नंबर चेंज करना होगा। यहाँ पे तो देखिए सेकंड रो से ये वैल्यू उठा के हमें दे रहा है। अब यहाँ पे हमें क्वार्टर टू की सेल जो है वो कौन सी रो में है, थर्ड रो में है, तो यहाँ पे टू की जगह आपको थ्री करना होगा। फिर यहाँ पे आपको आ, क्या लाना है, क्वार्टर थ्री की सेल जो कि है फोर्थ रो में, तो यहाँ पे टू की जगह फोर करना होगा। इसी तरह यहाँ पे फाइव और यहाँ पे सिक्स, सिक्स, समझ आया। अब यहाँ पे कोई भी रीजन आप टाइप करिए उसकी सारी सेल्स निकल के आ जाएंगी। ईस्ट रीजन की सारी सेल आप देख लीजिए, ये वाली सारी सेल्स यहाँ पे निकल के आ गई हैं। अब आप फिर से यही कहोगे कि अगर यहाँ पे बहुत सारा डेटा हमें निकालना है तो इस तरह से हम जो रो नंबर है वो बार-बार कैसे इनमें एडिट करेंगे, टाइम लगेगा, बोरिंग लगेगा, तो ऐसे काम नहीं करना है, मैं हूँ ना बताने के लिए। आपको क्या करना है, ये formula आप कर दीजिए डिलीट, ये तो मैनुअल तरीका हो गया। आप यहाँ पे डबल क्लिक करो, डबल क्लिक करने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे रो नंबर को मैंने हटा दिया है, यहाँ पे हम लगा देंगे रोज का formula, ब्रैकेट ओपन करेंगे। अब इसमें क्या करेंगे हम, इसमें हम यहाँ पे क्लिक करेंगे पहली हेडिंग पे, कॉलन लगा के यहाँ पे हम कर देंगे ये सेकंड वाली हेडिंग सिलेक्ट। तो यहाँ पे रेंज बन गई के टू से के थ्री। के टू को हम लॉक कर देंगे, जो पहला सेल है इसको हम लॉक कर देंगे एफ फोर की प्रेस करके, और रोज का formula हम बंद कर देंगे। अब जैसे कॉलम्स ने काम किया था वैसे ही रोज यहाँ पे काम कर देगा।
कॉमा लगा के अभी हम यहाँ पे जीरो पास कर देंगे एग्जैक्ट मैच के लिए और फाइनली hlookup को बंद कर देंगे। रोज का formula क्या करेगा, रोज के formula में हमने रेंज दी है यहाँ से लेके यहाँ तक, तो कितने रो हो गई टोटल टू। यहाँ पे रोज का formula रो नंबर पे टू पास कर देगा। जब formula पकड़ के नीचे ड्रैग करेंगे तो रोज की जो रेंज है वो भी नीचे आ जाएगी, क्योंकि पहला सेल तो फिक्स है, तो यहाँ तक रो फॉर्मूले की रेंज आ जाएगी। तो कितने रो हो गए, तीन, तो यहाँ पे तीन पास कर देगा, यहाँ पे चार पाँच छः, इस तरह से रो नंबर ऑटोमेटिक पास होता रहेगा। अब ये पकड़ के बस आपको ड्रैग एंड ड्रॉप करना है, काम हो गया, है ना। तो vlookup hlookup अच्छे से समझ में आ गए होंगे। इसके बाद आप देखिए xlookup फॉर्मूले का मैजिक। यहाँ पे देखिए काम वही है जो hlookup vlookup करते हैं, वही काम xlookup करता है, बट ये xlookup दोनों डायरेक्शन में जा सकता है। आपको वर्टिकली लुकअप करना होता है तो vlookup आप लगाते हो, हॉरिजॉन्टली आपको लुकअप करना होता है तो hlookup लगाते हो, बट ये सबका काम कर देगा। यहाँ पे आप इसका मैजिक देखिए, जो भी प्रोडक्ट आईडी यहाँ पे मैं एंटर करूं उसका सेलर नेम यहाँ पे निकालना है। अब ये vlookup से भी आप निकाल सकते हो, बट xlookup से हम निकालेंगे यहाँ पे equal X lookup, X lookup bracket open. इसमें सबसे पहले हमें देनी है लुकअप वैल्यू। लुकअप वैल्यू हमारी होगी इस सेल में। कॉमा लगाने के बाद अब यहाँ पे हमें पूरी टेबल सेलेक्ट नहीं करनी होती, हमें केवल एक रो या एक कॉलम सेलेक्ट करना होता है। तो यहाँ पे हमारी लुकअप वैल्यू प्रोडक्ट आईडी, अब ये प्रोडक्ट आईडी आपको कहाँ पे सर्च करानी है, वो हमें करानी है इस कॉलम में। कॉमा लगाने के बाद अब कह रहा है रिटर्न एरे, आपको रिजल्ट कहाँ से लाना है, रिजल्ट हमें लाना है यहाँ पे सेलर नेम, तो सेलर नेम कर दिए सिलेक्ट। बस अभी ब्रैकेट बंद कर देंगे तो ये Xlookup formula प्रॉपर काम करेगा। बहुत सिंपल सा इसका फंडा है। ये क्या करेगा, यहाँ पे जो प्रोडक्ट आईडी है ना उसको इस रेंज में चेक करेगा, मिल जाएगी तो उसके सामने जाके जो सेलर की रेंज आपने सेलेक्ट की है उस सेल से वैल्यू उठा के आपको दे देगा। एंटर प्रेस कीजिए, ये देखिए 105 इसने चेक किया, 105 आईडी कहाँ पे ये रही, और इसके सामने गया यहाँ सेलर वाले कॉलम से और यहाँ से नेम उठा के आपको दे दिया, है ना। 102 आईडी मैंने एंटर की तो इसका नेम राजेश ये बता रहा है, 102 आईडी चेक की ये रही, और इसके सामने देखिए राजेश नेम है, राजेश नेम उठा के आपको दे दिया। ये तो काम vlookup भी कर देता है, बट यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे कुछ ऐसा करने वाले हैं जो vlookup नहीं कर सकता। यहाँ पे मैंने कोई भी एचएसएन कोड लिखा और उस एचएसएन कोड के जरिए हमें प्रोडक्ट नेम निकालना है। जो प्रोडक्ट नेम है वो इसके लेफ्ट में है। अब vlookup तो लेफ्ट में नहीं जा सकता, but xlookup left right दोनों तरफ से डेटा निकाल के आपको दे देगा। यहाँ पे हम लगाते हैं, देखिए equal X lookup bracket open lookup value ये हमने दे दी, कॉमा लगाने के बाद ये लुकअप वैल्यू कहाँ पे चेक करनी है, ये यहाँ पे चेक करनी है। कॉमा लगाने के बाद कह रहा है रिजल्ट एरे, आपको आउटपुट कहाँ से लाना है, हमें आउटपुट निकालना है यहाँ से। बस ब्रैकेट बंद करके एंटर प्रेस करेंगे तो देखिए इसने काम कर दिया, लेफ्ट से डेटा निकाल के आपको दे दिया। आप देखिए यहाँ पे A P zero one zero two जो कोड है इसका जो प्रोडक्ट नेम है वो क्या है, माइक्रोफोन दे दिया ना आपको निकाल के। दूसरा कोड यहाँ पे आप पेस्ट करोगे तो उसका देखिए इसने प्रोडक्ट नेम निकाल के दे दिया प्रिंटर, जीरो सिक्स कोड ये रहा और इसका नेम क्या है, प्रिंटर। समझ आ गया। अब यहाँ पे एक चीज और आप देखिए, यहाँ पे जो प्रोडक्ट आईडी मैं एंटर करूं उसका सारा डेटा मेरे को निकालना है। ये XLOOKUP से बहुत आसान है। यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम फिर से लगाएंगे equal X lookup bracket open, lookup value ये आईडी दे दी। लुकअप एरे में हमें क्या करना होगा, प्रोडक्ट आईडी वाला कॉलम करना है सिलेक्ट, कॉमा लगाने के बाद रिटर्न एरे, आपको निकालना क्या है, हमें निकालना है प्रोडक्ट नेम। उससे पहले आप एक काम कर लो, जो आपकी लुकअप वैल्यू है इसको लॉक करो और जो लुकअप एरे है इसको भी आप लॉक कर दो F4 की प्रेस करके, क्योंकि ये Formula हम पकड़ के ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे ना तो प्रॉब्लम नहीं होगी। कॉमा लगाने के बाद रिटर्न एरे, आपको निकालना क्या है, प्रोडक्ट नेम निकालना है, तो प्रोडक्ट नेम हम कर देंगे सिलेक्ट, एंटर प्रेस कर देंगे तो यहाँ पे प्रोडक्ट नेम आ गया। अब यहाँ पे कोई कॉलम्स का रोज का कुछ भी Formula आपको नहीं लगाना है, बस आप यहाँ से इसको पकड़ के ड्रैग एंड ड्रॉप कर दो। ये देखिए सारा डाटा निकाल के इसने दे दिया, बड़ी आसानी से दे दिया। आईडी आप चेंज करोगे तो ये प्रॉपरली काम करेगा। अब इसके कुछ और पैरामीटर है वो मैं आपको थोड़े से समझा देता हूँ। यहाँ पे प्रोडक्ट आईडी के जरिए हमने सेलर नेम निकाल रखा है। डबल क्लिक करके फॉर्मूले के लास्ट में जाएंगे, यहाँ से ब्रैकेट को हटाएंगे, कॉमा लगाएंगे तो ये कह रहा है if not found, if not found. अभी मैंने क्या किया, वापस इस Formula को बंद करके एंटर प्रेस कर दिया। अगर कोई ऐसी आईडी देता हूँ यहाँ पे जो है नहीं आपके डाटा में तो ये एन ए एरर दे रहा है। अब एरर हटाना है तो यहाँ पे iferror फॉर्मूले की ज़रूरत नहीं है, इसी के अंदर एक पैरामीटर दे रखा है, लास्ट में जाओ ब्रैकेट को हटाओ और यहाँ पे कॉमा लगाने के बाद कह रहा है इफ़ नॉट फाउंड. अगर आपकी लुकअप वैल्यू डेटा में नहीं है तो आप क्या दिखाना चाहते हो, सेल खाली रखना चाहते हो तो double quotes open double quotes बंद कर दो। अगर आपको कोई मैसेज देना है तो डबल कोट्स के बीच में आप लिख दीजिए जो भी आपको लिखना है, नॉट फाउंड या कुछ भी जो भी आपको लिखना है, तो मैंने नॉट फाउंड लिख दिया है। समझ आ गया। इसके बाद यहाँ पे आगे और भी पैरामीटर दे रखे हैं, कॉमा लगाओगे आप तो यहाँ पे दे रखा है आपको मैच मोड, एग्जैक्ट मैच करना है या फिर आपको यहाँ पे बाकी ऑप्शन भी दे रखे हैं। एग्जैक्ट मैच का मतलब तो ये होगा कि जो आपकी लुकअप वैल्यू बिल्कुल सेम टू सेम वही वैल्यू मिले तो उसका डाटा निकाल के दे दे। यहाँ पे एग्जैक्ट मैच और नेक्स्ट स्मॉलर नेक्स्ट ग्रेटर ये भी दे रखे हैं ऑप्शन कि अगर आपकी वैल्यू नहीं है डाटा में तो उससे छोटी वैल्यू का डाटा निकाल के दे दे या फिर उसी बड़ी वैल्यू का डाटा निकाल के दे दे, तो वो पैरामीटर्स आप यहाँ से जो है यूज़ कर सकते हो। अगर ये पैरामीटर आपको ब्लैंक छोड़ना है, अगले पैरामीटर पे जाना है तो कॉमा लगाने के बाद यहाँ पे देखिए अब सर्च मोड आ गया, ये ऊपर से नीचे और नीचे से ऊपर भी सर्च कर देगा। Vlookup top to bottom चलता है जो कि बाय डिफॉल्ट उसका फिक्स है, ये भी टॉप टू बॉटम ही चलेगा अगर आप यहाँ पे सर्च मोड नहीं दोगे तो। अगर आपको नीचे से सर्च कराते हुए आना है तो यहाँ पे आपको ऑप्शन दे रखा है लास्ट टू फर्स्ट ये रहा, तो ये ऑप्शन आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो।
मान लीजिए यहाँ पे जो प्रोडक्ट आईडी हैं वो डुप्लीकेट हैं, जैसे 101 यहाँ पे भी है और 101 नीचे भी हो सकता है, तो हमें नीचे से आते हुए जो पहली 101 आईडी मिल जाए उसका डाटा निकालना है। तो आप इसको लास्ट टू फर्स्ट करोगे तो वो नीचे से सर्च करता हुआ आएगा, जो पहली आईडी मिल जाएगी उसका डाटा निकाल के दे देगा। और फर्स्ट टू लास्ट करोगे तो ये ऊपर से जाएगा सर्च करता हुआ और जो भी इसको ऊपर से जाते हुए पहली आईडी मिल जाएगी उसका डाटा निकाल के दे देगा। अब ये XLOOKUP आपको पूरा डिटेल में सीखना है तो मैंने इसका एक कंप्लीट tutorial बना रखा है, आई बटन पे लिंक है, जाके आप देख लीजिए। तो अभी मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मैंने ब्रैकेट बंद करके एंटर प्रेस किया तो यहाँ पे नॉट फाउंड आ गया, देखिए, क्योंकि ये जो आईडी है ये यहाँ पे है ही नहीं। आईडी आप दोगे ऐसी जो डाटा में है तो उसका रिजल्ट यहाँ पे आ जाएगा। समझ आ गया ना। इसके बाद यहाँ पे आप देखिए जो hlookup का काम था वो भी ये XLOOKUP कर देगा। यहाँ पे कोई भी रीजन मैंने टाइप किया वेस्ट, अब यहाँ पे मेरे को उसकी टोटल सेल निकालनी है। अब ये काम हमने hlookup से किया था, XLOOKUP से हम करके देखते हैं। Equal X lookup bracket open, lookup value हमारी क्या होगी, ये रीजन, कॉमा लगाने के बाद ये कहाँ पे चेक करना है, लुकअप एरे, ये हमें यहाँ पे चेक करना है। कॉमा लगाने के बाद रिटर्न एरे, आपको निकालनी वैल्यू कहाँ से, इस रो से निकालनी है। बस सिंपल सा फंडा, एंटर प्रेस कर दीजिए, ये देखिए ये प्रॉपर काम कर रहा है। समझ आ गया ना। अब यहाँ पे हम फिर से आ, क्या करते हैं, जो भी मैं रीजन टाइप करूं उसकी सारी सेल्स यहाँ पे निकालनी है। तो XLOOKUP formula लगा देते हैं, equal X lookup bracket open, lookup value हमारी होगी इस सेल में, इसको हम लॉक कर देंगे। कॉमा लगाने के बाद यहाँ पे कह रहा है लुकअप एरे, ये वैल्यू कहाँ पे आपको लुकअप करनी है, यहाँ पे हमें करनी है लुकअप। इस रेंज को भी हम कर देंगे लॉक, कीबोर्ड से F4 की प्रेस कर दीजिए, रेंज लॉक हो गई। कॉमा लगाने के बाद रिटर्न एरे, आपको वैल्यू कहाँ से लानी है, यहाँ पे अभी हमें निकालनी क्वार्टर वन की सेल, तो ये रो हम कर देंगे सिलेक्ट, एंटर प्रेस करेंगे और इस formula को पकड़ के ड्रैग एंड ड्रॉप कर देंगे तो देखिए मैजिक हो गया है ना। यहाँ पे कोई भी रीजन आप टाइप कीजिए, उस रीजन का सारा डेटा ये चुटकियों में निकाल के दे देगा। समझ आ गया XLOOKUP, ये बहुत पावरफुल formula है दोस्तों। मैं फिर आपसे कह रहा हूं, अगर आपको ये बिल्कुल डिटेल में बारीकी से सीखना है तो आई बटन पे इसका कंप्लीट tutorial दे रखा है, जाके उसको देख लीजिए। इसके बाद अब आप देखिए picture lookup हम कैसे लगाएंगे। यहाँ पे XLOOKUP का यूज करके हम picture lookup लगाने वाले हैं, जो कि बहुत आसान है। यहाँ जो भी आईडी मैं एंटर करूं उसकी इमेज मेरे को यहाँ पे लानी है। तो सिंपल सा formula हम लगाएंगे अभी। पहले आप देखिए equal X lookup bracket open, lookup value हमारी इस सेल में होगी, इसको लॉक कर देंगे। कॉमा लगाने के बाद लुकअप एरे, ये जो आईडी है ये कहाँ पे आपको चेक करनी है, ये यहाँ पे चेक करनी है। ये रेंज इसको भी हम लॉक कर देंगे। कॉमा लगाने के बाद कह रहा है रिटर्न एरे, आपको इमेज कहाँ से निकालनी है, तो इमेज हमारी है इस रेंज में। शिफ्ट की दबा के डाउन एरो प्रेस करके ये रेंज कर लेंगे सिलेक्ट, इसको भी हम कर देंगे लॉक, ब्रैकेट बंद करके एंटर प्रेस करेंगे तो अभी यहाँ पे आउटपुट आ रहा है जीरो। डबल क्लिक करो यहाँ पे, ये formula पूरा कॉपी कर लो, कंट्रोल सी। इसके बाद आपको जाना है formula टैब पे और यहाँ पे डिफाइन नेम पे जाना है। यहाँ पे कोई भी एक नेम दे दीजिए, मैंने नेम दे दिया एबीसी, और यहाँ नीचे आपको क्या करना है, इस बॉक्स में ये formula पेस्ट कर देना है, ओके कर देना है, बस इतना काम हो गया। अब यहाँ से कोई भी एक पिक्चर कॉपी कर लीजिए, कंट्रोल सी, ये पिक्चर मैंने कॉपी की और इसको यहाँ पे पेस्ट कर लिया, कंट्रोल वी, ठीक है। अब इस पिक्चर पे क्लिक करके रखेंगे, ऊपर formula बार में आएंगे, इक्वल का साइन लगाएंगे और जो भी आपने नेम दिया था, formula जिस नेम से सेव किया है वो नेम यहाँ पे टाइप करेंगे। मैंने एबीसी दिया था, एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे देखिए पिक्चर कुछ इस तरह से दिखाई देगी। पिक्चर पे क्लिक करना है, पिक्चर फॉर्मेट टैब पे जाना है, यहाँ क्रॉप का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और उसके बाद इस पिक्चर को थोड़ा सेट कर लीजिए आप, अ, जैसे मैंने ये कर दिया इस तरह से, ठीक है, और बस बाहर कहीं भी क्लिक कर दीजिए। अब आप देखिए यहाँ पे जो भी आईडी आप टाइप करोगे उसी की पिक्चर यहाँ पे आ रही है। ये देखिए हंड्रेड आईडी टाइप की है तो हंड्रेड की जो पिक्चर है वो आ गई। दूसरी आईडी यहाँ पे आप टाइप करोगे तो ये देखिए उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे जो पिक्चर है वो आ रही है। समझ आ गया? तो इस तरह से आप XLOOKUP का यूज़ करके बड़ी आसानी से picture lookup लगा सकते हो। इसके बाद यहाँ पे हम चलते हैं अगले formula पे जो कि filter Formula है। अब filter Formula क्या करेगा, VLOOKUP, HLOOKUP, XLOOKUP, इन सबसे तो हम सिंगल रिकॉर्ड निकालते हैं। जैसे मान लीजिए अगर प्रिंटर का रिकॉर्ड आप vlookup से निकालोगे तो, तो vlookup क्या करेगा, जो पहला प्रिंटर मिल जाएगा उसी का रिकॉर्ड आपको निकाल के दे देगा। अगर नीचे और भी प्रिंटर हैं तो उनका निकाल के नहीं देगा। इस केस में filter Formula हम यूज़ करेंगे, वो क्या करेगा देखिए, यहाँ पे कोई भी प्रोडक्ट नेम में टाइप करता हूँ, मान लीजिए मैंने मॉनिटर टाइप कर दिया यहाँ पे मॉनिटर। अब मॉनिटर का पूरा डाटा मेरे को निकालना है तो सिंपल सा formula है इक्वल filter ब्रैकेट ओपन, यहाँ पे एरे देना है। एरे का मतलब आपको अपना पूरा डाटा इसमें कर देना है सिलेक्ट, कॉमा लगाने के बाद अब कह रहा है इंक्लूड, मतलब कंडीशन दीजिए। तो कंडीशन क्या होगी, हमारा यहाँ पे जो क्राइटेरिया है वो कौन से कॉलम में है, प्रोडक्ट नेम में। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, प्रोडक्ट नेम सेलेक्ट कर देंगे। अगर यहाँ पे जो वैल्यूज हैं वो बराबर हैं किसके, मॉनिटर के, तो ये filter Formula सर्च करके हमें पूरा डाटा निकाल के दे दे। बस इतना सही formula है। एंटर प्रेस करोगे तो देखिए मॉनिटर का पूरा डाटा इसने निकाल के दे दिया है ना, मैजिक, पूरा डाटा निकाल के दे दिया। अगर यहाँ पे आप मॉनिटर की जगह पे माउस लिखोगे तो माउस का पूरा डाटा आ गया। कोई भी यहाँ पे प्रोडक्ट नेम लिख दीजिए उसका पूरा डाटा ये निकाल के दे देगा। अब यहाँ पे अगर मैं कोई ऐसा नेम टाइप करता हूँ जो कि यहाँ पे नहीं है तो कैल्स एरर आ जाएगा। एरर हटाना है तो डबल क्लिक करो, यहाँ पे तीसरा पैरामीटर है उसको यूज कर लो। कॉमा लगाने के बाद कह रहा है इफ एम्प्टी, इफ़ एम्प्टी, अगर यहाँ पे आप क्राइटेरिया खाली छोड़ते हो या फिर ऐसा क्राइटेरिया देते हो जो डाटा में नहीं है, तो उस केस में आपको क्या करना है, तो मान लीजिए मैंने यहाँ पे लिख दिया नॉट फाउंड, डबल कोट्स बंद करके ब्रैकेट बंद करके एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे नॉट फाउंड आ रहा है। अब यहाँ पे अगर आप सही प्रोडक्ट नेम दोगे तो उसका डाटा आ जाएगा। समझ आ गया? ये सिंपल सा filter Formula है। अब अगर एक से ज़्यादा क्राइटेरिया हो तो ये कैसे काम करेगा? मान लीजिए मैंने यहाँ पे प्रोडक्ट नेम लिखा प्रिंटर और यहाँ पे मैंने रीजन दे दिया ईस्ट, ईस्ट रीजन से प्रिंटर का पूरा डाटा निकाल के हमें देना है, तो उस केस में Formula कैसे लगेगा देखिए, इक्वल filter ब्रैकेट ओपन, सबसे पहले इसमें हमें देना है एरे, मतलब हमें पूरी टेबल कर देनी है सिलेक्ट, कॉमा लगाने के बाद अब यहाँ पे इंक्लूड में हमें कंडीशन देनी होंगी। अब यहाँ पे हम एक से ज़्यादा कंडीशन कैसे देंगे देखिए, पहली कंडीशन है प्रोडक्ट नेम में, तो प्रोडक्ट नेम का जो कॉलम है उसको कर देंगे सिलेक्ट, इक्वल का साइन लगाएंगे और ये सेल कर देंगे सिलेक्ट। अगर यहाँ पे जो वैल्यूज हैं वो बराबर हैं प्रिंटर के, ये तो हो गई एक कंडीशन। अगर एक से ज़्यादा हैं तो आपको ये कंडीशन पूरी की पूरी ब्रैकेट में बंद करनी होगी इस तरह से, इस वाली ब्रैकेट में। और अब यहाँ पे एक से ज़्यादा कंडीशन है तो ब्रैकेट में कंडीशन बंद करने के बाद आपको ये स्टार का साइन लगाना है, फिर से ब्रैकेट ओपन करके दूसरी कंडीशन देनी है। दूसरी कंडीशन क्या होगी, रीजन। तो रीजन में अगर जो वैल्यूज़ हैं वो बराबर हैं इस वाले रीजन के, तो इस वाली ब्रैकेट को बंद कर देंगे। इसी तरह स्टार लगा के ब्रैकेट के अंदर आप तीन चार पाँच छः जितनी भी कंडीशन देना चाहो वो दे सकते हो। अब यहाँ पे कॉमा लगाने के बाद कह रहा है इफ़ एम्प्टी, अगर कोई ऐसा यहाँ पे प्रोडक्ट नेम आप एंटर करते हो या रीजन एंटर करते हो जो डाटा में नहीं है, जिसका रिकॉर्ड डाटा में नहीं है, तो उस केस में आपको क्या दिखाना है। मान लीजिए मैंने यहाँ पे लिख दिया नॉट फाउंड और डबल कोट्स बंद कर दी, ब्रैकेट बंद कर दिया। इस तरह से मल्टीपल कंडीशन आप filter Formula में दोगे। अभी प्रिंटर ईस्ट रीजन से एक ही डाटा है ये रहा, और इसके बाद यहाँ पे प्रिंटर नहीं है। मान लीजिए मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया स्कैनर, एंटर प्रेस किया तो स्कैनर भी एक है ईस्ट रीजन का। यहाँ पे स्कैनर देखिए कहाँ पे है, आ, स्कैनर ये रहा, ठीक है। तो इसका पूरा डाटा इसने निकाल के दे दिया 25। अब मान लीजिए मैंने यहाँ पे इसका जो है रीजन चेंज कर दिया वेस्ट, एंटर प्रेस किया तो यहाँ पे इसका डाटा इसने निकाल के दे दिया है। मैंने यहाँ पे टाइप किया मॉनिटर, मॉनिटर, तो मॉनिटर का वेस्ट में एक ही डाटा है। यहाँ पे ईस्ट हम टाइप करते हैं, ईस्ट, तो ईस्ट के अंदर दो हैं। माउस यहाँ पे आप टाइप करोगे तो माउस का डाटा देखिए यहाँ पे है ही नहीं ईस्ट रीजन के अंदर। आप यहाँ पे इसका रीजन चेंज कर लीजिए, मैंने लिखा नॉर्थ, एंटर प्रेस किया तो नॉर्थ के अंदर एक है और वेस्ट के अंदर वेस्ट के अंदर यहाँ पे एक है। तो इस तरह से दोस्तों मेरे पास डाटा थोड़ा है, इसलिए यहाँ पे इस तरह से जो है सर्च करके रिजल्ट आ रहा है। तो ऐसे आप filter Formula में मल्टीपल कंडीशन दे सकते हो। उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा अच्छे से, है ना। ये ट्रेनिंग फाइल आप डाउनलोड कर लेना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है और इसकी अच्छे से प्रैक्टिस करना। इसके बाद है iferror formula, जो कि मैंने आपको समझा दिया है। Vlookup, hlookup या और किसी Formula में कोई भी एरर है तो वो एरर रिमूव करने के लिए आप iferror formula यूज़ कर सकते हो। एंड Formula आप देखिए, एंड Formula क्या काम करता है, अगर हमें एक से ज़्यादा सेल्स को ज्वाइन करना है, मर्ज करना है, तो वहाँ पे हम यूज़ करते हैं एंड Formula. इसका मैजिक आप देखिए, यहाँ पे फर्स्ट नेम है, यहाँ पे लास्ट नेम है और यहाँ पे जेंडर है। फिलहाल हम क्या करते हैं, हमें फर्स्ट नेम लास्ट नेम को ज्वाइन करना है, फुल नेम यहाँ पे लाना है। तो कैसे लाएंगे देखिए, इक्वल पहले हम कर लेंगे सिलेक्ट फर्स्ट नेम, यहाँ पे फर्स्ट नेम, इसके बाद क्या करना है, एंड का साइन लगाएंगे, डबल कोट्स में स्पेस दे देंगे, फिर एंड का साइन लगा के फिर हम लास्ट नेम को जोड़ देंगे। यहाँ पे क्या होगा, पहले बी थ्री सेल की वैल्यू आएगी जो कि राज है, उसके बाद एंड Formula ने क्या कर दिया, इसके बाद स्पेस जोड़ दिया, और फिर अगला एंड Formula यहाँ पे एक और लगा हुआ है, उसने क्या कर दिया, सी थ्री सेल की जहां पे सिंह लिखा हुआ है उसको यहाँ पे ये जोड़ देगा। एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे देखिए राज सिंह लिखा आ गया। इसको पकड़ के ड्रैग एंड ड्रॉप करोगे तो सारे जो नेम हैं वो यहाँ पे ज्वाइन होके आ गए हैं। ये ऐसे काम करता है। अब एक चीज़ और मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। अभी यहाँ पे तो ये नेम इस तरह से आ गए। अब यहाँ पे मुझे क्या करना है, फुल नेम लाना है, बट साथ में मिस्टर मिस भी लगाना है, मिस्टर मिस भी लगाना है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ जेंडर से सिलेक्ट ऑल से टिक हटा के मेल पिक टिक करके ओके कर देंगे। तो यहाँ पे मेल्स का डाटा निकल के आ गया। अब देखिए क्या करेंगे, इक्वल डबल कोट्स के अंदर टाइप कर देंगे मिस्टर, स्पेस दे देंगे, पहले मिस्टर आ जाए, फिर एंड का साइन लगा के यहाँ पे हम सेलेक्ट कर देंगे फर्स्ट नेम, उसके बाद फर्स्ट नेम आ जाए, फिर एंड का साइन लगा के यहाँ पे हम दे देंगे स्पेस, फर्स्ट नेम के बाद स्पेस आ जाए, फिर एंड का साइन लगा के हम यहाँ पे लास्ट नेम दे देंगे, एंटर प्रेस कर देंगे तो यहाँ पे देखिए मिस्टर राज सिंह आ गया ना। इस तरह से आप सेल्स को मर्ज कर सकते हो एंड Formula से। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, आ, मेल से टिक हटा के इस बार फीमेल पे टिक लगा देंगे, ओके कर देंगे, ये फीमेल्स का रिकॉर्ड आ गया। यहाँ पे फिर से इक्वल का साइन डबल कोट्स के अंदर टाइप कर देंगे मिस स्पेस डबल कोट्स बंद, एंड का साइन लगा के यहाँ पे हमने जोड़ दिया फर्स्ट नेम, फिर एंड का साइन लगा के यहाँ पे हमने जोड़ दिया स्पेस, फिर एंड का साइन लगा के हमने यहाँ पे जोड़ दिया लास्ट नेम, एंटर प्रेस कर दिया तो यहाँ पे देखिए मिस रीना कुमारी आ गया ना। ये देखिए आप filter पे जाइए, सिलेक्ट ऑल पे टिक करके ओके कर दीजिए, ये देखिए यहाँ पे काम बड़ी आसानी से हो गया। ऐसे काम करता है एंड Formula. अभी तो मुझे दो सेल ज्वाइन करने थे, तो आसानी से मैंने कर दिए। अगर दो की जगह 20 सेल ज्वाइन करने होते तो एंड formula काफ़ी लंबा चला जाता। अब उसी काम को सॉर्ट करने के लिए यहाँ पे एक और गजब का formula है textjoin. यहाँ पे देखिए first name, middle name, last name दे रखा है, यहाँ पे हमें फुल नेम निकालना है। Equal textjoin bracket open, इसमें सबसे पहले हमें देना है डेलीमीटर। डेलीमीटर का मतलब हम बहुत सारे सेल्स को जोड़ रहे हैं तो उनके बीच में क्या देना है, बीच में स्पेस देना है, कॉमा देना है, अंडरस्कोर देना है, क्या देना है, तो वो आपको यहाँ पे डबल कोट्स में टाइप कर देना है। मुझे यहाँ पे स्पेस देना है। कॉमा लगाने के बाद कह रहा है इग्नोर, इग्नोर एम्प्टी सेल। अगर बीच में कोई खाली सेल है तो डेलीमीटर को रिपीट करना है या नहीं करना। अगर बीच में कोई खाली सेल है तो डेलीमीटर को रिपीट करना है या नहीं करना। तो यहाँ पे ट्रू फॉल्स दे रखा है, अगर इग्नोर करना चाहते हो तो ट्रू सेलेक्ट कर लो, नहीं करना तो फॉल्स कर लीजिए। अभी मैंने कर दिया ट्रू सेलेक्ट। कॉमा लगाने के बाद अब कह रहा है टेक्स्ट वन, टेक्स्ट टू, टेक्स्ट थ्री, बस आपको सिलेक्ट करना है। तो पहला टेक्स्ट ये है, कॉमा, सेकंड टेक्स्ट ये है, कॉमा, तीसरा टेक्स्ट ये है। इस तरह से यहाँ पे टेक्स्ट हम आसानी से सिलेक्ट कर लेंगे। ब्रैकेट बंद करके एंटर प्रेस करेंगे तो देखिए यहाँ पे पूरा नेम आ गया और बीच में डेलीमीटर जो हमने दिया था स्पेस, तो यहाँ पे राज के बाद स्पेस, कुमार के बाद स्पेस। आगे समझ में यहाँ से इसको पकड़ के ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे। यहाँ पे देखिए रोहित नेम है और बीच में फिर सेल ब्लैंक है, उसके बाद शर्मा है। तो यहाँ पे रोहित एक स्पेस आया बीच में, फिर शर्मा आ गया। अगर आप यहाँ पे डेलीमीटर में इसको फॉल्स कर दोगे तो क्या होगा, यहाँ पे दो स्पेस आ जाएंगे, क्योंकि पहले ये सेल की वैल्यू आएगी, फिर सेल में कुछ है या नहीं है स्पेस आ जाएगा, फिर इस सेल पे जाएगा तो उससे पहले भी स्पेस आ जाएगा। तो ये ट्रू फॉल्स का यहाँ पे फंडा है। अगर यहाँ पे आपने ट्रू दिया है तो अगर सेल ब्लैंक है तो उसके लिए डेलीमीटर रिपीट नहीं होगा, फॉल्स है तो ब्लैंक सेल बेशक हो डेलीमीटर रिपीट हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए मैंने स्पेस दिया है, अगर मान लीजिए मैं यहाँ पे अंडरस्कोर लगा देता हूँ, मैंने ये लगा दिया, एंटर प्रेस कर दिया, तो इस तरह से जो नेम है वो ज्वाइन होके यहाँ पे आ जाएंगे। ये देखिए, तो ये formula बड़े कमाल का है। अगर आपको बहुत सारे सेल्स ज्वाइन करने हैं तो उस केस में इस formula को यूज़ करना बिल्कुल मत भूलना। इसके बाद यहाँ पे हम चलते हैं आगे अगले formula पे, सम इफ. सम इफ। अब नॉर्मल बेसिक सम तो सबको आता होगा, इक्वल सम ब्रैकेट ओपन, इसमें मैंने ये रेंज दे दी, तो ये क्या करेगा, टोटल हमें दिखा देगा। अगर मैं आपसे कहूँ कि मुझे माउस की टोटल क्वांटिटी बताइए तो आप कैसे बताओगे? अब यहाँ पे माउस है, यहाँ पे माउस है, यहाँ पे भी माउस है, तो डायरेक्ट सिंपल सम का formula तो ये काम नहीं करेगा। कंडीशन के साथ अगर हमें सम करना है तो हम लगाएंगे sumif formula. तो यहाँ पे कोई भी प्रोडक्ट नेम हम टाइप करेंगे, मान लीजिए मैंने टाइप कर दिया माउस, और यहाँ पे हमें माउस की टोटल क्वांटिटी सोल्ड निकालनी है। तो सिंपल सा Formula हम लगा देंगे equal sum if bracket open. इसमें सबसे पहले हमें रेंज देनी है, आपका जो क्राइटेरिया है वो कहाँ पे चेक करना है। हमारा क्राइटेरिया है प्रोडक्ट नेम का, तो प्रोडक्ट नेम का जो कॉलम है उसको हम कर देंगे सिलेक्ट। कॉमा लगाने के बाद कह रहा है क्राइटेरिया कहाँ पे है, क्राइटेरिया हमारा इस सेल में है। इस सेल में जो प्रोडक्ट नेम है वो हमें यहाँ पे सर्च कराना है, वो मिल जाए तो उसके सामने जो जो यहाँ पे क्वांटिटी सोल्ड हैं उनका टोटल ये Formula कर दे। कॉमा लगाने के बाद यहाँ पे कह रहा है सम रेंज, टोटल कहाँ से करवाना है, टोटल यहाँ से करवाना है। बस ब्रैकेट बंद करके एंटर प्रेस कर दीजिए। तो इसने कह दिया माउस की जो टोटल क्वांटिटी सोल्ड है वो 119 है, दो यहाँ पे हैं, इसके बाद दो यहाँ पे हैं, आप इनका टोटल कर लीजिए, इतना ही आएगा। अगर आप माउस की जगह यहाँ पे टाइप करते हो स्कैनर, एंटर प्रेस करते हो तो स्कैनर की टोटल क्वांटिटी सोल्ड इतनी है। समझ आ गया? इस तरह से काम करता है सम if formula. मान लीजिए रीजन वाइज मेरे को यहाँ पे क्वांटिटी सोल्ड निकालनी है, मैंने यहाँ पे रीजन टाइप कर दिया नॉर्थ, यहाँ पे मुझे क्वांटिटीज का सम करना है नॉर्थ रीजन की, equal sum if bracket open range. आपको जो क्राइटेरिया है वो कहाँ पे चेक करना है, रीजन में चेक करना है। कॉमा लगाने के बाद क्राइटेरिया क्या है, ये है क्राइटेरिया। कॉमा लगाने के बाद यहाँ पे सम रेंज हमें यहाँ से सम करना है, ब्रैकेट बंद करके एंटर प्रेस कर देंगे तो देखिए नॉर्थ रीजन की जो टोटल क्वांटिटी सोल्ड है वो 104 है। नॉर्थ एक यहाँ पे है और एक यहाँ पे है और एक यहाँ पे है, तो इनका टोटल आप कर लेना 104, ये सही आ रहा है। आप कोई भी रीजन यहाँ पे टाइप कर दो उसी की ये टोटल क्वांटिटी दिखा देगा। आ गया समझ में? इस तरह से हम लगाते हैं सम if formula. अब यहाँ पे एक और इसका मैजिक मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे प्रोडक्ट नेम थोड़े से अलग हैं, printer H P, H P scanner, S C L monitor, mouse H P, mouse, है ना, इस तरह से यहाँ पे प्रोडक्ट नेम लिखे हुए हैं। अगर यहाँ पे मुझे केवल एच पी वाले आइटम्स की टोटल क्वांटिटी निकालनी है तो कैसे निकालेंगे? केवल एच पी चेक करना है हमें सेल में, चाहे प्रिंटर है, स्कैनर है, मॉनिटर है, कुछ भी है, केवल एच पी चेक करना है। तो उस केस में सम if formula हम कैसे लगाएंगे, देखिए यहाँ पे मैंने क्या किया, अभी एच पी टाइप कर दिया। यहाँ पे हम लगाते हैं formula equal sum if bracket open range. आपको क्राइटेरिया कहाँ पे चेक करना है, प्रोडक्ट नेम में चेक करना है। कॉमा लगाने के बाद क्राइटेरिया क्या है, इस सेल में हमारा क्राइटेरिया है। कॉमा लगाने के बाद सम कहाँ से करना है, सम यहाँ से करना है। अभी एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे जीरो आ रहा है। अब मान लीजिए मैंने यहाँ पे माउस ये माउस यहाँ से कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर दिया, तो इसने माउस की टोटल क्वांटिटी सोल्ड दिखा दी 59। अब यहाँ पे देखिए एक माउस तो यहाँ पे है और एक माउस यहाँ पे है। अभी यहाँ पे जो टोटल आ रहा है ना वो इन दोनों माउस का आ रहा है, क्योंकि हमने यहाँ पे क्राइटेरिया दिया माउस, केवल माउस दिया है, तो ये एग्जैक्ट मैच कर रहा है, माउस को ही ये सर्च कर रहा है और उसकी क्वांटिटी सम करके आपको दिखा रहा है। यहाँ पे एचपी का माउस है और यहाँ पे माउस एचपी पी एस टू ये भी है, बट इनका ये टोटल नहीं कर रहा है ना। मैंने यहाँ पे अभी क्या किया, जो क्वेश्चन मैंने पहले बताया था, मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया एचपी। अब एचपी के लिए ये जीरो दिखा रहा है क्योंकि यहाँ पे एग्जैक्ट मैच कर रहा है और एचपी यहाँ पे है ही नहीं, केवल एचपी सेल्स में नहीं है। यहाँ पे आपने क्या करना है, एचपी के बाद आपको स्टार लगा देना है। अब स्टार से पहले एचपी लिखा हुआ है तो ये क्या करेगा, सेल्स के स्टार्टिंग में एचपी चेक करेगा। जिस जिस सेल के स्टार्टिंग में एचपी लिखा हुआ है उसकी क्वांटिटी सम करके आपको दे देगा। अभी यहाँ पे देखिए एचपी कौन से सेल में स्टार्टिंग में लिखा हुआ है, केवल एक ही सेल में है, और यहाँ पे टोटल क्वांटिटी कितनी है, 20 है। अब अगर आप यही काम थोड़ा उल्टा कर देते हो, यहाँ पे मैंने क्या कर दिया, अगर मैंने स्टार के बाद एचपी लिखा तो अब ये लास्ट में चेक करेगा कि कौन से प्रोडक्ट के लास्ट में एचपी है, तो उसका ये क्वांटिटी का सम करके दे देगा। अभी यहाँ पे लास्ट में एक तो ये है और, और, और एक ये है, दो, ये दो ही हैं, 63 यहाँ पे निकाल के दे दिया है। बट अगर आप ये चाहते हो कि सेल में एचपी आगे हो, बीच में हो, लास्ट में हो, कहीं पे भी हो, तो यहाँ दोनों साइड आप स्टार लगा दीजिए। अब देखिए प्रॉपर काम कर रहा है। इसी तरह आपको यहाँ पे क्या करना है, अगर माउस का पूरा डाटा सर्च करके उसकी क्वांटिटी सम करानी है तो माउस लिखो और यहाँ पे लेफ्ट राइट दोनों साइड स्टार लगा दो, तो ये माउस की टोटल क्वांटिटी निकल के आ गई है। चाहे एचपी का माउस है, एचसीएल का माउस है, माउस आगे लिखा है पीछे लिखा है, उसे कोई मतलब नहीं है। तो इस तरह से आप sumif में ये स्टार का यूज़ कर सकते हो, जो कि बहुत मैजिकल है। इसके बाद आप देखिए sumifs formula. अभी sumif में हम एक ही कंडीशन दे रहे थे, sumifs में आप एक से ज़्यादा कंडीशन दे सकते हो। अब स्कैनर प्रोडक्ट का रीजन ईस्ट से डेटा हमें सर्च कराना है और उसकी टोटल क्वांटिटी यहाँ पे निकालनी है। तो sumifs का formula हम लगाएंगे, एक से ज़्यादा कंडीशन है तो sumifs लगा देंगे, ब्रैकेट ओपन। अब यहाँ पे पहले देना हमें सम रेंज, टोटल कहाँ से करवाना है, टोटल यहाँ से करवाना है। कॉमा लगाने के बाद कह रहा है क्राइटेरिया रेंज वन, पहला जो क्राइटेरिया वो कहाँ पे चेक करना है, पहला क्राइटेरिया हमारा है प्रोडक्ट नेम, तो वो हमें चेक करना है यहाँ पे। कॉमा लगाने के बाद कह रहा है क्राइटेरिया वन, पहला क्राइटेरिया है क्या आपका, वो यहाँ पे है प्रोडक्ट, जो भी यहाँ पे हम प्रोडक्ट नेम लिखें वो।
कॉमा लगाने के बाद कह रहा है criteria range two, second criteria हमारा रीजन है, वो कहाँ पे चेक करना है, यहाँ पे चेक करना है। कॉमा लगाने के बाद सेकंड क्राइटेरिया है क्या, यहाँ पे जो रीजन लिखा हो वो, इस तरह से आप कॉमा लगा लगा के यहाँ पे क्राइटेरिया की रेंज और क्राइटेरिया दे सकते हो एक से ज़्यादा। अभी मैंने यहाँ पे ब्रैकेट बंद करके एंटर प्रेस कर दी, तो इसने क्या किया, स्कैनर ईस्ट से टोटल क्वांटिटी निकाल के हमें दे दी। तो यहाँ पे आप मान लीजिए माउस लिखते हो, माउस ईस्ट से, तो 65 दिखा रहा है, यहाँ पे माउस एक ईस्ट ये रहा, और यहाँ पे तो ये नॉर्थ है, और दूसरा माउस एक ईस्ट ये रहा, तो यहाँ पे देखिए 40 और 25 65 हो गया। अब जैसे आपने sumif किया ऐसी countif है, sumif में सम करके दिखाएगा वो वैल्यूज़ का, और countif में वो गिन के बताएगा। मान लीजिए आपको यहाँ पे काउंट करना है प्रिंटर के कितने रिकॉर्ड हैं, तो आप कैसे काउंट करोगे। अभी मैंने प्रोडक्ट नेम टाइप कर दिया प्रिंटर, यहाँ पे टोटल रिकॉर्ड मेरे को निकालने हैं, टोटल रिकॉर्ड निकालने हैं, तो equal count if bracket open, यहाँ पे हमें रेंज देनी है पहले, कहाँ पे आपको काउंट कराना है, तो यहाँ पे हमें काउंट कराना है। कॉमा लगाने के बाद इसमें कह रहा है क्राइटेरिया, क्या क्राइटेरिया, क्या काउंट कराना है, प्रिंटर, बस एंटर प्रेस कर दीजिए। तो यहाँ पे अभी जीरो आ गया, क्योंकि यहाँ पे हमारी जो स्पेलिंग है वो मिस्टेक है। प्रिंटर की सही स्पेलिंग लिख के एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे ये क्या है, प्रिंटर के दो रिकॉर्ड हैं, एक ये रहा और एक ये रहा। माउस यहाँ पे आप लिखोगे तो माउस के कितने रिकॉर्ड है, चार रिकॉर्ड हैं। समझ आ गया। मान लीजिए रीजन के जरिए मुझे यहाँ पे टोटल रिकॉर्ड निकालनी है, ये मैंने यहाँ से हटा दिया, रीजन के जरिए निकालनी है, तो यहाँ पे क्या करेंगे, equal count if bracket open range, range मतलब कहाँ पे आपको काउंट कराना है, हमारा क्राइटेरिया रीजन है तो रीजन में हम काउंट करेंगे। कॉमा लगाने के बाद क्या काउंट करना है, जो यहाँ पे रीजन लिखा हो वो एंटर प्रेस कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने टाइप कर दिया ईस्ट रीजन, एंटर प्रेस करेंगे, ईस्ट के चार रिकॉर्ड हैं, और यहाँ पे नॉर्थ मैंने टाइप किया तो नॉर्थ के यहाँ पे देखिए तीन रिकॉर्ड हैं। ऐसे यूज करते हैं Countif formula. इसके बाद आ गया काउंट इफ्स। अगर एक से ज़्यादा कंडीशन हो तो वहाँ पे काउंट इफ्स कैसे लगाएंगे। मान लीजिए मैंने यहाँ पे लिखा प्रिंटर, प्रोडक्ट नेम प्रिंटर और ईस्ट रीजन दे दिया। अब हमें क्या करना है, प्रिंटर ईस्ट रीजन में कितने हैं वो काउंट करके बताओ। तो यहाँ पे एक से ज़्यादा कंडीशन है तो काउंट इफ्स का formula हम लगा देंगे। काउंट इफ्स जैसे sumifs लगाया था ना, वैसे ही काउंट इफ्स है। यहाँ पे पहले हम देंगे क्राइटेरिया रेंज वन। पहला जो क्राइटेरिया वो प्रोडक्ट नेम है, तो ये कहाँ पे चेक करना है, यहाँ पे चेक करना है। कॉमा लगाने के बाद अब कह रहा है क्राइटेरिया वन, क्राइटेरिया क्या है जो यहाँ पे चेक करना है, ये इस सेल में जो लिखा होगा वो। कॉमा लगाने के बाद अब कह रहा है criteria range two, second criteria कहाँ पे चेक करना है हमें, रीजन में, तो रीजन कर देंगे सिलेक्ट।
रीजन कर देंगे सिलेक्ट, कॉमा लगाने के बाद कह रहा है क्राइटेरिया टू, सेकंड क्राइटेरिया है कहाँ पे, यहाँ पे है। इसी तरह कॉमा लगा लगा के आप क्राइटेरिया और क्राइटेरिया रेंज दे सकते हो। ब्रैकेट बंद करके एंटर प्रेस करोगे तो यहाँ पे प्रिंटर ईस्ट रीजन में एक ही है। समझ आ गया। यहाँ पे मैंने यहाँ पे माउस टाइप कर दिया, माउस ईस्ट के अंदर दो हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में लिख के बताएं, और अगर आप पहली बार चैनल पे आए हो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल पे ऑल दबा लो और इस वीडियो को लाइक किए बिना मत जाना। मिलता हूं अगले video में। थैंक यू दोस्तों, हैव अ नाइस डे, जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर।